तो प्यारे बच्चों इस वाले सवाल को देखो, इसके लिए इसमें क्या कहा जा रहा है कि अगर एक बोडी है, वर्क डन एज फंक्शन आप टाइम निकालना आने बोडी, तो चलो महां लेते हैं यहां पर एक बोडी है, और जब टाइम जीरो था यहां पर तो बोडी जो है अब उस बोडी का मास M है, कुछ समय बीता होगा, टाइम T बीद गया होगा, तो यहां से यहां यह से बीता काने में जो टाइम लगा, वो टाइम T1 है, ठीक ना, और यहां पर जो वेलासिटी है, उसकी भी हो चुकी है, तो जो T है, वो एक जनरल टाइम है, मतलब किसी भी टी में वर्क डन, एज फंक्शन अब टाइम, वो वाली चीज हमें निकाल ली है, तो यह जो डिस्प्लेस्मेंट है, वो कुछ हुआ होगा, ठीक ना, में एक जनरल डिस्प्लेस्मेंट निकाल लेता हूँ, लेट अस फार गेट इट, यह भूल जाओ, तो जनरल डिस्प्ल टाइम यहां से आ गया, ठीक ना, क्योंकि हमें वर्क डन निकालना है, टाइम टी वन में, तो टी वन टाइम में वेलोसिटी भी वन है, तो एक्सलेशन कितना हो गया, वी इस उकॉल टू यू प्लस ए टी, तो वेलोसिटी यहां से भी वाई टी वन की जो वेलू है, एक्सल जन्रल टाइम है जन्रल टाइम और यह हमें चाहिए यह फंक्शन अब टाइम तो वर्क डन इज उकल टू फोर्स इस उकलू टू एम ऐर डिस्पलेशमेंट से मास एकसे लेशन यहां से यहां से M that is V time T1 और यहां से half और explanation AB by यहां T1 अगेन बन गया और general time T का square तो यहां से M by 2 यहां से M by 2 यहां जनरेट हो गया तो M by 2 जनरेट होगा है M by 2 यहां से M by 2 इधर आ गया और V और T1 का यहां से whole square बचा और इधर T square बचा ठीक है तो M by 2 यहां से T1 का whole square T square इस हिसाब से तुम देखोगे तो कौन सा option मैच कर रहा है M by 2 यहां T1 का whole square T that is D option मैच कर जाता है थैंक यू बाबाबा टेक केर